तो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल Bhojpuriya Jahan में। आज की इस वीडियो में बहुत ही खास जानकारी आप लोगों को बताने वाले हैं। रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को अंत तक देखिएगा और अगर आप अभी तक हमारे चैनल Bhojpuriya Jahan से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को subscribe करके ज़रूर जुड़िएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज की जानकारी। तो आप लोगों को बता दें मेरे भाई कि अभी अभी Vivek Singh का एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट आया है जो कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये स्टेटमेंट और पोस्ट TK7 Bhojpuri भाई करण के लिए है। यहाँ पर देखिए Vivek Singh लिखते हैं कि श्री TK7 भैया आप बहुत बोल गए झूठ। मतलब यहाँ पर देखिए कि TK7 पर साफ साफ इल्ज़ाम लगाते हुए Vivek Singh बोल रहे हैं कि आप बहुत ही ज़्यादा झूठ बोल गए। और आगे लिखते हैं, अब तो एग्रीमेंट से लेकर गद्दार तक सब बताऊं क्या। मतलब Vivek Singh यहां पर बोल रहे हैं कि जो भी उनके ऊपर गद्दारी का आरोप लग रहा है और जो भी एग्रीमेंट को लेकर उनके ऊपर बातें चल रही हैं कि Vivek Singh ने खेसारी भैया को एग्रीमेंट में फंसाया था, उस सभी मुद्दे पर बात करने की बात बोल रहे हैं Vivek Singh. आगे लिखते हैं, पूछ लो और यही बता देना, नहीं तो कल सब सच बोल दूंगा। यहाँ पर Vivek Singh सारा पोल खोलने वाले हैं मेरे भाई, बोल रहे हैं कि कल सब सच बता दूंगा। दरअसल ये मैटर के बारे में आप लोगों को बताया जाए तो आज सुबह करण भाई यानी कि TK7 Bhojpuri वाले भाई एक वीडियो बनाते हैं, जिस वीडियो का थंबनेल आप लोग यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस वीडियो में TK7 Bhojpuri वाले भाई Vivek Singh के ऊपर कुछ बातें बताते हैं जो कि बात Vivek Singh को अच्छा नहीं लगता है और उसी पर लेके इस मैटर को आगे बढ़ाया जा रहा है। और आप लोगों को बता दें कि Vivek Singh के ये पोस्ट जो अभी आया है, हो सके कि इस पोस्ट को लेकर भोजपुरी में आगे चल के और भी विवाद क्रिएट हो सकता है, क्योंकि Vivek Singh अब पवन सिंह के टीम में मिलते जुलते नजर आ रहे हैं और यहाँ पर वो अब सब पोल खोलने वाले हैं जो भी Khesari Lal Yadav के साथ उनका मामला था, जिसके वजह से वो टीम से बाहर निकले थे, वो सारा चीज़ को अब Vivek Singh खोलने वाले हैं। तो यहाँ पे आप लोग किसके साथ हैं, TK7 वाले करण भाई के साथ या Vivek Singh के साथ, comment में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को subscribe करके ज़रूर जुड़िएगा। धन्यवाद।